हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो माई चैनल स्पेंकास ग्लैमवर्ड कैसे आप सब आप सब अच्छे ही होंगे सो मेरा जो आज का यह वीडियो है वह है एंटी एजिंग पर मेंने फेस पैक आज आपके साथ शेयर किया है जो की है ग्रीन टी से बना हुआ बहुत ही अच्छा फेस पैक है आप इसे ट्राइ कर सकते हैं आपकी स्किन काफी अच्छी हो जाएगी इसे लगाने से काफी ग्लोइंग और शाइनी आपके सकी सारी प्रोल्म्स इस पैक को लगाने से सौल हो सकती है तो चलिए देखते हैं यह पैक मेंने बना लिया है इस तरीके से डाइंट अब मैं इसमें एड़ करूंगी वन स्पून कर्ड यह देखिए हाफ स्पून में ने याप लिया है हनी एक विटामिन E का कैपसूल और अब लास्ट मैं इसमें एड़ करूंगी कोफी पाउडर आप इसकी जगां पर बिसन भी ले सकते हैं मैं यह पर कोफी का यूज़ कर रही हूं देखिए इस तरीके से इसे मिक्स करना है अब इसको मेरे चहरे पर आप देखिए कोई भी मेक अप नहीं है मैंने कोई मेक अप नहीं किया हुआ है जस्ट ग्लोज लिगाई है मैंने अपने लिप्स पर तो चलिए पैक लगाना स्टार्ट करते हैं आपको भी अपने फेस को पहले अच्छी तरह से किलीन कर लेना है कोई भी मेक अप के फेस पर नहीं होना चाहिए आप नहीं होना चाहे है तो इस तरीक्वें से देखिए मैं से अपने पूरे फेस पर अप्लाय करूँगी किक बार में ही यह एक पैक आपको इतना अच्छा जल्फ देगा कि आप देखिए रह जाओगे काफी फाइदे हैं आपको पता ही है वह हमारी हेल्थ के लिए कितनी अच्छी है और वैसे हमारी स्कीन के लिए भी यह काफी अच्छी है अच्छे तरीके से आपको इसे अप्लाई कर लेना है अपने पूरे फेस पर आपके सामने ही मैं देखिया अप्लाई कर रही हूं आपस के इस से इस प्रोब्लम और इस प्रोब्लम के लिए इस चोड़ना है इसे ड्राइब होने के लिए आगे मैं आपको बताऊंगे किसे रिमुव कैसे करना है अब मैं क्या करूंगी इस तरीके से स्क्रब करते हुए रिमूव करूगी इस तरीके से देखिए ठोड़ी दिर ऐसे मिसाज करने के बाद आपको इसे पानी से वोश कर लेना अपने फेस को बश्तोड़ा सा आपको इसे स्ट्रबिंग करना है देखिए मैंने अपना फेस क्लिंग कर लिया है वाथ से अभी तक सुखाया नहीं है मैंने देखिए कितनी अच्छी स्कीन हो गई है इसके बाद में आपको इक स्टेप बदाऊँगी कि आपको लास में क्या करना है सीधर जल्ट देखिए कितना अच्छी हो जाए इसका पैक का अगर एक बार लगाने से ही इसने इतना चरजल्ट दिया है तो सोचिए आप अगर इसे रेगुलर फोलो करते हैं तो इतना चरजल्ट होगा कि आपकी स्किन कित्मी अच्छी हो जाए और स्किन आपकी टाइट भी होगी इससे जो आपकी स्किन पे एससे पहले रिंकल्स आ एक पंप वाली बोटल में रोज़वर्टर भरकर रख लिया है मैंने इस तरीके से तो यसे में इस स्टेप को मैं रोज फोलो करती हूं इस तरीके से दीखें कि नहाने के ज़स्ट बाद मैं इस स्टेप को फोलो करती हूं देखिए का सूपर लाइट जेल देखिए काफी अच्छा जल है यह आप इसे ट्राई कीजिए आपको जरूर पसंद आएगा देखिए इस तरीके से कि आपकी स्किन को हाइड्रेट रखता है मेरी स्किन काफी ड्राई है इसलिए मैं इसे यूज़ करती हूं आप इसकी बजाए ऐलोवेरा जेल भी उसकर सकते हैं बट यह मुझे काफी परसंद है लिकि इस तरीके से आपको क्या करना अपनी पेस को मसाज भी देनी है कि यह दो स्टेप हैं जो आपको फोलो करते हैं दूसरा इस तरीके से देखिए अपनी पूरे पूफ को आपको मेरी वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक करना मत भूलिए फ्रेंड्स आप वीडियो देख लेते हो बट लाइक नहीं करते हो आपके एक लाइक से क्या आता है मुझे मोटिवेशन मिलती है कि मैं जो भी वीडियो अप लोग के लिए वह आपको पसंद आ रही है ओके फ्रेंड्स मिलती है नेक्स्ट वीडियो में तिल दन बाई बाई फ्रेंड्स थैंक्स फर वाचिन